दोस्तों मेरे पास एक ऐसा फोन है जिसकी कीमात 8000 रुपे लेकिन 8000 रुपे के प्राइस पॉन पे ये Android 13 के साथ आता है बिल्कुल क्योंकि आध के समय में आज भी हमने बहुत सारे फोन देखे जो Android 12 के साथ आ रहे लेकिन अंडर 8000 रुपीज में Android 13 ऊपर से बात करें तो close to stock Android देखने को मल रहा है और प्राइसर के बात करें तो वो भी प्राइस पांड के साब से काफी सही देखने को मलता है तो आकरी इस फोन में ऐसा है क्या दो को यहां पर बात करने वालों मोटरोला के मोटो ए 13 की इस फोन की जो कीमत रखी गई है ना वो रखी गई है 7000 और 8000 यानिकि फोन के अंदर आपको 7000 रुपे वाले में 2GB RAM 64GB स्टोरेज है और जो 4GB RAM 64GB स्टोरेज वाला मॉडल है वो ह एक 06 processor देखने को लेगा आगर में comparison के बारे मात करें जैसे कि MidiTech का Helio 822, P22 या फिर G35 से compare कर ले उनसे बहुत बैटर है ये ये प्रोसर पटिवला segment में बात कर रहे है तो बागी जितने भी processor आपको दूसरे phones में देखने को लेगा उससे better performance आपको निकाल देगा इवन कुछ महेंगे phone के साथ भी जो से जादा कीमत किया आता है ये चीज़ यहां पर काफी सही लगी कि कम से कम processor वगरा वाली चीज़ों में cost cutting नहीं की कई है उपर से बात किया तो RAM यहां पर जो प्रोवाइड की जारी वो की जारी LPDDR4X ये एक बात आप लोगोंने सही सुनी इसके साथ ही EMMC storage है और हाँ यहां पर आपको micro SD card का slot भी देखने को मलेगा storage expand करने के लिए हैना काफी सही बात लेकिन फिर बात यह फोन के अंदर चीज़े दिये तो यहां पर Android किस तरीके से perform करेगा जैको पहली बात यहां तो यह Android 13 के साथ आ रहे लेकिन इस यहां पर go edition दिया गया और go edition के बारे में नहीं पता तो regular जो Android रहते है ना उसी को base बनाया जाता है लेकिन उसमें से कुछ चीज़े हटा दी जाती है और उसको थोड़ा light weight बना जाता है ताकि जो entry level phone होते हैं उनके उपर अच्छे तरीके से look and feel material जो interface रहते हैं वो तो उन्होंने maintain किया है और जो free duty smoothness रहते हैं वो भी maintain की गई है लेकिन बात यहां पर यह कि यहां पर काफी सारी company इस particular price point पर bloatware बहुत जादा डाल देती हैं तो क्या इन्होंने यहां पर bloatware डाले देखा तो Motorola ने कुछ अपने modifications वगरा करे कुछ अ stock android pure android देना पसंद करते हैं तो वो एक बात अच्छे लगी है हाला कि phone के अंदर glance भी देखने को मिलता है कुछ लोगों चीज पसंद आ सकती है लेकिन हां यह सारी चीज़े डिजेबल आप कर सकते हो और उस सबसे overall बात कर तो software experience आपको काफी सही देखने को लगा क्योंकि 7- 8000 रुपए में software experience बहुत ही खराब होता है लेकिन अगर आपको close to stock experience देखने को मिल रहा है तो यार वो एक चीज यहां पर काफी अच्छी लगी इसके साथ ही बात कर तो phone के अंदर बैटरी भी काफी अच्छी जो की है 5000 इमेच की बैटरी 10W का charger box में ही आपको देखने को मि दें लेकिन price pod के साबसे ज्यादा complaint करने सकते हैं और एक ठीक ठाक display यहां पर आपको देखने को मिल रहा है content consumption basic चीजों के हिसाब से यहां पर सही है और phone के अंदर बात करें और performance भी ऐसे मिले की जितनी भी basic task का आपके होते ना वो सारे आप यहां पर कर सकते हैं हाला कि यहां पर 4GB RAM वाले version को test किया है उसके अंदर आप कुछ basic चीज़े कर सकते हैं तो heavy काम होता है यह multitasking वगरा वो थोड़ा गरवाट करेंगा तो एक अच्छा experience मिलता रहेगा इसके साथ ही बात यहां पर एक ही phone के पीछे के camera की पीछे सिंगल camera दिया जा रहे है 13MP का main camera है और selfie के यह अंदर 5MP का camera है camera भी देखा जाए तो काफी जादा basic nature का देखने को लता है आप casual photography अगर किसे को करने है तो थोड़ी बहुत यहां पर आप कर सकते हैं और यह record sample 5MP का camera है जो की काफी जादा basic यहां पर आपको देखने को मिलता है इसका साथ ही बात करें phone के पीछे का design प्लास्टिक के साथ आता है और इसके अगर में design को अगर ध्यान से और इसका design होता है न मेरे को काफी जो महेंगे phone साथ है ना उसकी यहां पर यादे ला देता है चु इसके साथ ही इस phone के अंदर आपको dual band Wi-Fi यानि के 2.4 GHz और 5 GHz Wi-Fi का support मिलता है साथ ही साथ यहां पर आपको IP52 की dust and splash resistance भी देखने को मिलती है जो इस से पहले इस segment के phone में हमने पहले कभी नहीं देखी थी ओपर से बात करें तो इस phone headphone jack भी है और USB Type-C port भी आपको देखने को देखा जा तो इस phone में आपको wide 1 L1 देखने को नहीं मिलता लेकिन इस price point को दूसरे phone होते है उनमें भी यह चीज नहीं आती है इसके साथ ही हापे कोई भी gyroscope का sensor भी देखने को नहीं मिलता और देखा है तो यहां पर आपको कोई भी fingerprint scanner भी देखने को नहीं मिलता तो हां य जो phone ही आपको Jio Mart पर भी देखने को मिलेगा तो वहां जाकर भी इस phone को लिया जा सकता है ओपर से बात किया है तो इस phone को और value for money बनाने के लिए यहापे Jio के offers बगरा को भी include किया गया है जैसकि phone अगर आप लेंगे और Jio के network में अगर opt-in करेंगे पहले 15 दिनों के अंदर तो आपको 700 रुपे का flat cashback देखने को मिलेगा और यहापे अगर आप Jio का offer अगर avail करते है तो यहापे Jio Sim को ही आपको यहापे use करना पड़ेगा और यहापे Jio Sim को 30 मंस तक lock हो जाएगा यानि कि आपको Jio Sim को ही use करना है इस phone के अंदर 30 मंस तक बदले में आपको 700 रुपे E13 की और बात की जाए तो 8000 रुपे के सापसे इस phone को recommend किया जा सकता है क्योंकि price pod के सापसे software experience प्रॉसर वो सारी चीज़े सही है और देखा तो basic use के लिए phone यहापे काफी सही हो जाता है तो दोस्तों यह एक कहानी है Moto E13 की बाइद आवे यह phone आप लोग को यहापे कैसे हुआ हुआ है